नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे channel health and medicine Hindi में। अगर आप ringworm से बचना चाहते हो, आप चाहते हो कि आपको दाग की परेशानी ना हो, तो सबसे पहले तो आपको ringworm hone ke karan, ringworm kaise failta hai और risk factors क्या क्या है उसके बारे में जानकारी होनी ही चाहिए। इसलिए ही आज के वीडियो में मैं आपको ringworm के कारण, ringworm kaise failta hai और उसके risk factors क्या क्या है उसके बारे में बताऊंगा। सबसे पहले बात करते हैं कि ringworm hone ke karan क्या क्या होते हैं। देखिए, जो हमारी आसपास की दुनिया है वहां पर बहुत ही सारी मात्रा में ईस्ट होती है, मोल्ड होते हैं और फंगस भी बहुत ही ज्यादा होती है। लेकिन अगर फंगस की बात करें तो कुछ ही स्पीसीज ऐसी होती है जो फंगल इन्फेक्शन के लिए जवाबदार होती है, जिसे हम स्किन फंगी कहते हैं। यह जो स्किन फंगी होती है वह सबसे ज्यादा हमारी त्वचा के ऊपर जो केरोटिन प्रोटीन का लेयर होता है, फिर हमारे नाखून पर और बालों पर जो केरोटिन प्रोटीन का लेयर होता है वहां पर सबसे ज्यादा जिंदा रहती है। इसीलिए ही वह फंगी को डर्मेटोफाइटिस कहते हैं और इस फंगल इन्फेक्शन को हम डर्मेटोफाइटोसिस कहते हैं। ringworm के लिए जवाबदार जो फंगस होती है उसके साइंटिफिक नेम की अगर बात करें, उसके स्पीसीज की बात करें तो वह कुछ इस प्रकार होती है। Trichophyton rubrum, Trichophyton tonsurans, Trichophyton interdigitale, Trichophyton mentagrophytes, Microsporum canis, Epidermophyton floccosum इत्यादि। अगर आप बार-बार कोई ऐसी जगह पर जाते हो जहां पर प्रॉपर हाइजीन और प्रॉपर सैनिटेशन का प्रबंध ना हो, या फिर अगर आपका काम ही ऐसा है कि आपको भीड़भाड़ वाली जगह पर जाना ही होता है, तो सबसे ज्यादा आपको फंगल इन्फेक्शन की बीमारी होने की संभावना होती है। देखिए, जो फंगस होती है वो हमारी त्वचा पर, हमारे नाखून पर, बालों पर, स्काल्प पर और सोइल में बहुत ही समय, बहुत ही ज्यादा समय जिंदा रहती है। अगर किसी व्यक्ति को फंगल इन्फेक्शन है, ringworm का इन्फेक्शन है और वह व्यक्ति किसी ऑब्जेक्ट्स को यूज करता है, किसी चीज को यूज करता है, तो वह ऑब्जेक्ट और चीज पर भी फंगस बहुत ही ज्यादा समय तक जिंदा रहती है। अब बात करते हैं कि ringworm का इन्फेक्शन कैसे फैलता है। यह जो फंगल इन्फेक्शन है वो मेनली तीन तरीकों से फैलता है। नंबर एक है पर्सन टू पर्सन, जिसे मेडिकल टर्मिनोलॉजी में हम एंथ्रोपोफिलिक कहते हैं। देखिए, अगर किसी भी व्यक्ति को फंगल इन्फेक्शन है, खास करके ringworm का इन्फेक्शन है, और अगर आप उस व्यक्ति को जो इन्फेक्टेड है उसके डायरेक्ट संपर्क में आते हो, आप उसके स्किन टू स्किन कांटेक्ट में आते हो, तब बहुत ही ज्यादा चांसेस है कि आपको भी ringworm का इन्फेक्शन लग जाए। अगर इन्फेक्टेड व्यक्ति की जो पर्सनल चीजें हैं, खास करके उसका टॉवेल, कॉम्ब और उसके कपड़े, अगर वह चीजों का उपयोग आप भी करते हो तब भी बहुत ही ज्यादा चांसेस है कि आपको भी फंगल इन्फेक्शन हो जाए। इसलिए जो फंगल इन्फेक्शन है वो पर्सन टू पर्सन फैलता है।
नंबर दो है एनिमल टू पर्सन, जिसे मेडिकल टर्मिनोलॉजी में हम जूफिलिक कहते हैं। देखिए, अगर आपके घर में पेट्स एनिमल है और उस एनिमल्स में से खास करके डॉग्स या फिर कैट, उस एनिमल्स में किसी भी एनिमल को अगर ringworm है और आप उसके डायरेक्ट कांटेक्ट में आते हो, आप स्किन टू स्किन कांटेक्ट में आते हो, तो बहुत ही ज़्यादा चांसेस है कि आपको भी यह ringworm का इन्फेक्शन लग जाए। नंबर तीन है सोइल टू पर्सन, जिसे मेडिकल टर्मिनोलॉजी में जियोफिलिक भी कहते हैं। देखिए, फंगस की कुछ स्पीसीज ऐसी भी होती है जो ज़्यादा समय के लिए जमीन पर भी जिंदा रहती है, जिस जगह को हम इन्फेक्टेड सोइल कहते हैं। अगर बाई चांस आप इन्फेक्टेड सोइल के कांटेक्ट में आते हो तो आपको भी इन्फेक्शन लग सकता है। वैसे तो बहुत ही कम किस्सों में सोइल टू पर्सन इन्फेक्शन लगता है, बहुत ज्यादा किस्सों में तो पर्सन टू पर्सन और एनिमल टू पर्सन he infection spread होता है। इसीलिए ही अगर आपके घर में भी किसी व्यक्ति को ringworm का इन्फेक्शन है तो आपको भी उससे थोड़ी दूरी बनाए रखनी है, उसको उसके साथ स्किन टू स्किन कांटेक्ट में नहीं आना है और उसकी जो पर्सनल चीजें हैं उसका भी इस्तेमाल नहीं करना है। अगर आपके घर में पेट एनिमल्स है, उसे भी ringworm की समस्या है, तो सबसे पहले तो आपको अपने बच्चों को पेट एनिमल से दूर रखना है और पेट एनिमल को अपने बेडरूम तक नहीं आने देना है। यह सब चीजों का ध्यान रखकर भी आप ringworm से बच सकते हो। अब बात करते हैं कि ringworm इन्फेक्शन के पीछे कौन-कौन से risk factors जवाबदार होते हैं। देखिए, यहाँ पर risk factors का मतलब है कि ऐसे फैक्टर्स जो ringworm होने का खतरा भी बढ़ा देते हैं, साथ ही साथ उसके लक्षण भी बढ़ा देते हैं। जैसे कि 15 साल से कम उम्र वाले लोगों को ringworm इन्फेक्शन होने के चांसेस बहुत ही ज्यादा होते हैं। अगर आपकी इम्यूनिटी अच्छी नहीं है, आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता अच्छी नहीं है, तब आपको ringworm होने के चांसेस बहुत ही ज्यादा होते हैं। अगर आप बहुत ही ह्यूमिड एटमॉस्फेयर में रहते हो, यानी कि जिस प्रदेश में आप रहते हो वहां पर ह्यूमिडिटी बहुत ही है, तब भी आपको ringworm इन्फेक्शन होने के चांसेस बहुत ही ज्यादा हो जाते हैं। अगर आपकी स्किन बहुत ही ज्यादा सेंसिटिव है, आप अपने शरीर को स्वच्छ नहीं रखते हो, आप प्रॉपर हाइजीन का प्रबंध नहीं करते हो, आप सैनिटेशन पर ध्यान नहीं देते हो, तब भी ringworm होने का खतरा बहुत ही ज्यादा हो जाता है। अगर आपको पसीना बहुत ही आता है, यानी कि आपको स्वेटिंग की प्रॉब्लम है, तब भी ringworm इन्फेक्शन होने का खतरा बढ़ जाता है। अगर आप बहुत ही ज्यादा समय टाइट कपड़े पहने रखते हो, तब भी ringworm होने के चांसेस बहुत ही ज्यादा हो जाते हैं। अगर आप इन्फेक्टेड व्यक्ति के साथ रहते हो, उसकी चीजों का इस्तेमाल करते हो, आप पेट एनिमल्स के साथ रहते हो, अगर इन्फेक्टेड पेट एनिमल्स है उसके साथ बहुत ही ज्यादा समय बिताते हो, या फिर अगर आप कॉमन पब्लिक जो एम्यूनिटीज है उसका बहुत ही ज्यादा इस्तेमाल करते हो और इस्तेमाल के दौरान आप हाइजीन और सैनिटेशन का ध्यान नहीं रखते हो, तो ऐसी स्थिति में भी ringworm इन्फेक्शन होने का खतरा आपको बहुत ही ज्यादा हो जाता है। इसीलिए आपको यह सब चीजों का ध्यान रखना है जिससे आपको ringworm होने का खतरा ना हो। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हमने ringworm होने के कारण, ringworm कैसे फैलता है और उसके risk factors क्या-क्या है उसके बारे में जाना। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। आज का वीडियो ध्यान से देखने और सुनने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।